नमस्कार दोस्तूं मैं हूँ प्रजवल और आप देख रहे हैं पंजाबकेसरी.com बढ़ते हैं इस वक्त की पांच बड़ी खबरों की और रामपूर आजमगड में सपा की करारी हार उपचुनाब में भाजपा की जीत को पीए मोदी ने बताया एतिहासिक यूपी उपचुनाब में बीजे पी ने शांदार जीत दर्ज की है। रामपूर लोकसबा सीट के उपचुनाब में भारती जनता पार्टी ने जीत दर्ज की है। रामपूर लोकसबा सीट के साथ साथ बीजेपी ने आजमगड की सीट भी जीत ली है रामपूर लोकसबा सीट के उपचुनाब में भारती जंता पार्टी के घंशाम लोदी ने सपा प्रयत्याशी आसिम रजा को 42,000 वोटों से हराया वहीं आजमगड उपचुनाब में भाजपा के दिनेश लाल निरुवा ने समाजबादी पार्टी की प्रत्याशी धर्मेंदर यादब को मात दी है यूप उपचुनाब में मिली जीट को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने एतिहासिक करार दिया है उन्होंने कहा कि आजमगड और रामपुर उपचुनाब की जीत एतिहासिक है और केंदर और उत्रपरदेश में डबल इंजन सरकारों के लिए व्यापक स्तर पर स्विक्रिती और समर्थन का संकेत है म्यूनिक में बोले पिये मोदी एमरजंसी लोकतंतर पर काला धबा 26 जून को लोकतंतर को बनाया गया बंदग जी सेवन शिकर समिलन में हिस्सा लेने के लिए जर्मनी पहुंचे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने रभिबार को म्यूनिक में भारतिय समुदाय के लोगों को संभोधित किया पिये मोदी ने अपने संभोधन में अपातकाल से लेकर लोकतंतर तक के मुद्दो पर बात की पिये मोदी ने कहा कि भारत के लोगों ने लोकतंतर को कुचलने की सारी साजिशों का जबाब लोकतंतरिक तरीके से ही दिया हम भारतिय कहीं भी रहें अपने लोक्तंतर पर गर्व करते हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने 1975 की एमर्जनसी को भारत के जीवन्त लोक्तंतर पर एक काला धबा करार दिया महाराष्ट में सियासी संकट के बीच आयोगिता नोटिस के खिलाफ शिंदे बागियों की याचिका पर आद सुनवाई करेगा सुप्रीम कोड़ महाराष्ट में कॉंग्रिस और राष्टबादी कॉंग्रिस पार्टी के साथ गठवंदन के विरोध में शिंदे और बागी बिधायकों के राज्य चोड़ने के बाद राज्य राजनितिक संकट का सामना कर रहा है बागी विधायक पिछले कुछ दिनों से असम के गुवाहाटी के एक होटल में डेरा डाले हुए हैं तो वहीं आज सुप्रीम कोर्ट शिपसेना के बागी नेता एक नाचिंदे और विधायकों की याचिकाओं पर सुनवाई करेगा जिसमें उन्हें महराष्ट के डिप्टी स्पीकर द्वारत जारी आयोगिता नोटिस और शिपसेना विधायक दल के नेता के रूप में अंजे चोधरी की न्युक्ती को चुनोती दी गई है डिप्टी स्पीकर ने ठाकरी की टीम की आयोगिता याचिकाओं पर सोला भागी विधायकों को नोटिस जारी किया था विपक्ष के राष्टपती उमीदबार यश्वन सिना का नामांकन आज विपक्ष के कई दिगज नेता होंगे शामिल देश में होने वाले राष्टपती चुनाफ से पहले नामांकन का दोर जारी है एंडिये प्रत्याशी द्रोपदी मुर्मू के नामांकन दाखिल करने के बाद आज विपक्ष के उमीदबार यश्वन सिनहा अपना नामांकन दाखिल करेंगे वहीं इस दोरान विपक्ष अपनी ताकत दिखाने की पूरी कोशिश करेगा यश्वन सिनहा के नामांकन के दोरान शरत पवार राहुल गांदी और अखिलेश यादब मौजूद रहेंगे वहीं राजिस्थान के सीम अशोग गहलोत, तमिलनाडू के सीम, एमके स्टालिन भी शामिल होंगे राश्टपती उमीदबार यश्वन सिनहा के नामांकन के लिए विपक्षी नेता दिल्ली पहुंच चुके है अगनिपत योजना के खिलाफ आज कॉंग्रिस करीगी देश व्यापी परदर्शन सरकार पर दबाब बनाने की रहेगी कोशिश देश में जब से सरकार नए अगनिपत योजना लेकर आई है तब से इसका देश भर में विरोध परदर्शन हो रहा है बिपक्षी पार्टियां लगातार इस मसले पर केंदर सरकार को घेर रही है इसी को मद्देनजर रखते हुए आज कॉंग्रिस के कारेकरता सरकार की अगनिपत के खिलाफ परदर्शन करेंगे कॉंग्रिस के कारेकरता देश में हर बिधान सबा में अगनिपत योजना के खिलाफ सडकों पर उतर कर विरोध परदशन करेंगे परदशन में पार्टी के सांसद बिधायक और नेता भी शामिल होंगे अगनिपत योजना को लेकर कॉंग्रिस कारे करता और नेता देश भर में सुबा 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक परदशिन करेंगे फिलहाल अभी के लिए इतना ही ऐसी तमाम अपडेट्स और न्यूस स्टोरीज देखने के लिए देखते रहिए